नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी। हमारे प्लेटफॉर्म पर आपको मिशन 2023 के नाम से हमारे सारे वीडियोस और एडिशनल मटेरियल मिल जाएंगे। आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। और इसके अलावा यदि आप ये वीडियोस यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब भी कर लें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी कर दें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किरण प्रकाशिकी PYQ में हम लोगों ने ढेर सारे क्वेश्चंस पहले भी देखे हुए हैं। एक ही वीडियो में सब कुछ पढ़ना संभव नहीं होता है, इसलिए हम लोगों ने आगे अगले प्रश्नों के लिए कुछ जगह छोड़कर रखी हुई थी। यहाँ पर हम एक प्रिज्म की बात कर रहे हैं और हमको प्रूफ करना है म्यू बराबर sine A plus maximum deviation delta M divided by two और साइन ए बाई टू। चलिए आइए कंस्ट्रक्शन करते हैं। सबसे पहले बनाएंगे हम त्रिभुज। तो सबसे पहले त्रिभुज बनाने के लिए हम लोगों ने क्या किया, एक बनाया त्रिभुज। इस त्रिभुज में जो है भाई यहाँ पर आप प्रिज्म का जो है तो स्ट्रक्चर समझते ही हैं। तो इस एंगल को एंगल ए बोलते हैं, जो कि प्रिज्म एंगल है। अब यहाँ पर जो है जैसे जैसे काम होते जा रहा है, आप देखिए यहाँ पर हमको एक आपतित किरण मिल गई जो कि बिंदु P से बिंदु Q तक आ रही है। यहाँ पर ये आपतित किरण जो है वो जब प्रिज्म के अंदर जाएगी तो ये हमेशा अपने बेस यानी कि आधार के समांतर चलती है और यहाँ से जो है यही किरण जो है क्या हो जाएगी, अपवर्तित हो जाएगी। अब आपतन और आ, मतलब आपतन और अपवर्तन, ये दोनों जो घटनाएं हम देख रहे हैं, इसे हम हमेशा किस दृष्टि से देखते हैं, इसे हम हमेशा अभिलंब के सहायता से देख रहे होते हैं। तो हम लोगों ने इस सतह पर एक अभिलंब बनाया, ये ये अभिलंब, और इस सतह पर एक और अभिलंब बनाया, ये रहा हमारा अभिलंब। अब यहाँ पर हम इस बिंदु का नाम रख देते हैं O, ठीक है, और यहाँ पर P Q के बाद में यहाँ रख देते हैं R और ये हो जाता है S। अब विचलन क्या होता है, विचलन के बारे में जब हमें बात करनी है तो हम देखेंगे कि यदि यहाँ पर कोई दूसरा माध्यम नहीं होता तो ये प्रकाश की किरण सीधे ऐसे निकल जाती, लेकिन क्योंकि ये प्रकाश की किरण इस प्रकार से जा रही है तो हम इसे थोड़ा पीछे लेंगे और यहाँ पर जो हमको ये वाला कोण दिखाई दे रहा है, इस कोण को हम विचलन का कोण कहेंगे। ठीक है, जैसे जैसे आपतन के कोण के मान में वृद्धि होते जाएगी वैसे वैसे विचलन का यह कोण बदलता जाएगा। इसे हम डो से प्रदर्शित करते हैं और यहाँ पर जो हमें बिंदु मिला, इस बिंदु का नाम रख देते हैं टी।
अब हमें ध्यान से देखना है। सबसे पहले आप एक दो और बातों का ध्यान रखें। यहाँ पर जो बनने वाला कोण है यह 90 अंश का कोण है, क्योंकि हम लोगों ने अभिलंब लिया हुआ है। इसी प्रकार से हमको जो दूसरा कोण दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ये भी 90 अंश का कोण है और ये भी जो है हमें इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब जो है हमारे लिए दुविधा के सब्जेक्ट्स नहीं है। सबसे पहले हम देखेंगे कि हम जो है कोणों का नाम रखेंगे। ये वाला जो हम लोगों को यहाँ पर कोण मिलता है ये आई हो गया, ये आपतित के आपतन का कोण है। ठीक है, अपवर्तन के पश्चात जो है ये हो गया हमारा अभिलंब, और प्रकाश की किरण जो सीधी जाती थी वह अपवर्तित होकर यहाँ से जा रही है, तो ये वाला कोण हमको अपवर्तन का पहला कोण आर वन हो गया। अब यही जो है किरण जो है वो दूसरे माध्यम में जा रही है, तो ये हो गया अभिलंब, और यहाँ से अपवर्तित किरण जो है अभिलंब से दूर होकर जा रही है, इसका नाम हम रख देते हैं ई, और उसके बाद में ये जो आपतन कोण है इसका नाम हम लोगों ने यहाँ पर रख दिया आर टू। ठीक है, ये जो है हमारी पहली प्राथमिक तैयारियां हैं। अब हम धीरे-धीरे करके सारी चीज़ों की बात करेंगे। हम पहले बात करेंगे हमारे, इसका नाम रख देते हैं ए, इसका नाम रख देते हैं बी और इसका नाम रख देते हैं सी। तो हम सबसे पहले बात करेंगे हमारे चतुर्भुज ए क्यू ओ आर में। तो चतुर्भुज, चतुर्भुज ए क्यू ओ आर में अब यहाँ पर हम ध्यान से देखेंगे कि ये वाला कोण जो है 90 अंश है, ये वाला कोण भी 90 अंश है, और कुल मिला के चतुर्भुज के सभी अंतः कोणों का मान कितना होता है, 360 अंश होता है। तो 360 में से 180 चला गया, तो अब हमको कोण मिला कोण ए धन कोण क्यू ओ आर, और इन दोनों का योग होगा 80, 180। तो कोण ए धन कोण क्यू ओ आर और इन दोनों का योग हो जाएगा 180, 180। और इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि कोण ए बराबर, कोण ए बराबर 180 ऋण 180 ऋण कोण क्यू ओ आर। यहाँ तक की बात हो गई। अब हम थोड़ा इस कोण की ओर ध्यान देते हैं। यही तो है हमारा कोण क्यू ओ आर। तो हम एक त्रिभुज देख रहे हैं, त्रिभुज क्यू आर ओ और त्रिभुज क्यू आर ओ, त्रिभुज क्यू आर ओ। अब त्रिभुज के जो है अंदर सभी अंतः कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश होता है। तो यहाँ पर जो है हम बोल सकते हैं कि आर वन धन are to धन क्यू आर ओ का मान 180 अंश हो गया, या फिर हम क्या बोलते हैं, कोण आर वन धन कोण are to धन क्यू ओ आर और इसका मान हो गया 180 अंश, या हम बोल सकते हैं कि कोण क्यू ओ आर का मान, कोण क्यू ओ आर 180 ऋण क्यू ओ आर लिख देते हैं, तो 180 ऋण कोण क्यू ओ आर का मान हो गया आर वन धन are to. यहाँ देखिए, तो यहाँ से जो है हमको क्या दिखाई दे रहा है कि 180 ऋण क्यू ओ आर का मान आर वन धन are to है और 180 ऋण क्यू ओ आर इसका मान है ए। तो इससे जो है हम बोल सकते हैं कि कोण ए का मान बराबर किसके हो गया, कोण ए का मान बराबर हो गया आर वन धन कोण are to. या इसको थोड़ा जो है अच्छी तरीके से लिखा जाए तो हम थोड़ा रंग चेंज करते हैं और इसको लिख देते हैं ए बराबर आर वन धन are to. ये जानकारी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अब अगली बात क्या है, अगली बात यह है कि इनका संबंध हमको किससे निकालना है, इसका संबंध हमको डो से निकालना है। त्रिभुज टी क्यू आर, त्रिभुज टी क्यू आर। अब इस त्रिभुज के अंदर जो है हम कोणों के बारे में देखेंगे तो हम क्या जानते हैं कि त्रिभुज के दोनों अंतः कोणों का योग बाह्य कोण के बराबर होता है। मतलब हम जो है डो बराबर, ये जो बाह्य कोण है डो, इसके बराबर जो है बोल सकते हैं कोण टी क्यू आर, कोण टी क्यू आर धन कोण T R Q, T R Q, T R Q. अब जो है हम बात करेंगे कि यहाँ देखिए आई और यह का कोण है आर, तो आई में से आर घटाने पर हमको ये कोण मिलेगा, क्योंकि भाई ये जो है कैसे कोण है, शीर्षाभिमुख कोण है और शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। तो हमको पता है कि कोण आई, तो यहाँ पर लिख सकते हैं टी क्यू आर की बजाय यहाँ पर लिख सकते हैं कोण आई ऋण कोण आर वन, और यहाँ धन लिख सकते हैं कोण आई टू या ई टू, यहाँ पर लिख सकते हैं कोण ई टू ऋण are to. अब यहाँ से जो है हमको मिल पता चला कि डो बराबर आई धन ई ऋण आर वन धन are to हो गया, ठीक है। और हमको यहाँ पर क्या पता है, आर वन धन are to जो ए के बराबर होता है, तो यहाँ से हमको विचलन कोण मिल गया डो बराबर आई धन ई ऋण ए।
और इस तरीके से जो है हमको यहाँ पर भी जानकारी मिल गई। इन दोनों के बाद में हमको सिद्ध क्या करना है, हम देखते हैं कि म्यू यानी कि अपवर्तनांक का मान है साइन ए धन दो बटा दो और साइन ए बटा दो। तो अब यहाँ पर जो है हम क्या देखते हैं कि हमको पता है कि म्यू का मान होता है साइन आई बटा साइन आर, ठीक है। और यहाँ अगर हम लोग देखें तो हम लोग ये देखते हैं कि हम लोगों को अगर मानना है, हम मान लेते हैं आई बराबर ई, और यहाँ से जो है हमको पता चल जाएगा कि डो का मान होता है, डो का मान होता है टू आई। अच्छा, इसके साथ साथ हम लोगों ने माना कि यदि आर वन और बराबर are to और ये बराबर हो जाएगा आर के, तो यहाँ पर जो है हम मान लेते हैं कि डो बराबर, यहाँ पर सूत्र क्या है, डो बराबर आई धन ई ऋण ए, और यहाँ पर हो जाएगा डो बराबर टू आई ऋण टू आर, ठीक है। और यहाँ फिर जो है हम लोग जो है बोल सकते हैं कि आर बराबर ए बटा दो होता है, ठीक है। तो यहाँ से जो है अगर हम लोग जो है लिखना चाहें तो हमको पता चल जाएगा कि दो आई का मान क्या हो जाएगा, दो आई का मान हो जाएगा, ये उधर जाके जुड़ जाएगा और ये हो जाएगा दो धन ए, दो धन ए, या फिर आई का मान हो जाएगा दो धन ए बटा दो। और यहाँ से जो है यदि हम जो है साइन आई का मान निकालना चाहें तो साइन आई का मान हो जाएगा, साइन आई का मान हो जाएगा साइन दो धन ए बटा दो, और यहाँ पर जो है हमको इसका ऊपर वाला हिस्सा मिल गया ए धन दो बटा दो, यहाँ पर साइन आई का मान मिल गया। अब इसी तरीके से आर के लिए हम लोग क्या देख रहे हैं, आर बराबर ए बटा दो होता है, तो बटे अगर हम लोग जो है साइन आर करते हैं तो यहाँ मिल जाएगा हमको साइन ए बटा दो, और इससे जो है इस सूत्र की स्थापना हो जाती है। इस प्रकार से हम लोगों ने इस प्रश्न का भी उत्तर दे दिया है। इसके लिए जो है हमको 2019 में जो है प्रश्न पूछा गया था, पांच प्रश्न, पांच अंक का यह प्रश्न है, और मुझे उम्मीद है कि अगर आप लोगों ने इसे अच्छी तरीके से फॉलो किया तो आप इसका उत्तर अपनी परीक्षा में भी दे पाएंगे। हम इसी प्रकार के और भी प्रश्नों का अभ्यास करते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ में, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलेंगे हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।